नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का GOVT_ITI_UPDATES पर। मैं नरेश कुमार। तो साथियों, आपको पता ही है कि देश इस वक्त जो है एक महामारी के दौर से गुजर रहा है, जो corona virus है और जिसके कारण जो संक्रमित लोगों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। चीन से जो फैला corona virus अब तक जो है दुनिया के काफ़ी देशों में अपना प्रकोप जो है बरसा चुका है और इसी को जो देखते हुए गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लोगों से है जो janta curfew लगाने की जो है अपील की है। तो इसी janta curfew के बारे में आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जनता जो curfew है एक ऐसी स्थिति है जिसमें लोग जो लोग अपने घरों तक सीमित रहते हैं और बहुत ही ज़रूरी काम होने पर ही परिवार में से एक या कोई दो लोग बाहर निकलते हैं। यही वजह है कि हमारे जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लोगों से अपील की है कि जनता जो curfew के दौरान घर से तभी निकला जाए जब काफ़ी बेहद ही ज़रूरी काम हो। इन ज़रूरी कामों में जैसे कि अस्पताल जाना, काम पर जाना जैसे काम शामिल हो सकते हैं। तो प्रधानमंत्री जी ने जो है janta curfew का जो अपील है सुबह सात बजे से नौ बजे तक बाईस मार्च को रविवार को जो है लागू करने की अपील की है। तो इसी के बारे में हम आज आपको पूरी डिटेल में बताएंगे कि janta curfew क्यों ज़रूरी है। तो साथियों, जो देश और दुनिया में जो corona virus का जो खतरा है लगातार बढ़ता जा रहा है और कोरोना से लड़ने के लिए अभी तक कोई भी जो है वैक्सीन खोजी नहीं गई है। तो इससे बीमारी से बचने का एक ही तरीका है कि जितना भी हो सके अपने घरों में रहिए ताकि जो कोरोना से संक्रमित लोग हैं उनके संपर्क से बचा जा सके। अभी तक जो देश की स्थिति है वो नियंत्रण में है। अगर इस चरण में हम सब जो है मिलकर सावधानी बरत लें तो इस घातक महामारी से जीता जा सकता है, अन्यथा जो है स्थिति गंभीर भी हो सकती है। तो साथियों, आप सभी से यही अपील है कि जितना हो सके अपने घर में रहिए। और प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी एक और जो बात कही थी कि जो स्वास्थ्य कर्मचारी मरीजों की सेवा में लग रहे हैं उनके लिए कोरोना भी किसी खतरे से कम नहीं है और हमें ऐसे जो है डॉक्टर्स को या जो भी कोलीग्स हैं उनके नर्सिस हैं, कंपाउंडर हैं, तो इन ऐसे लोगों को हमें प्रोत्साहन करना चाहिए। और साथ ही अब आप बताना चाहेंगे कि curfew और janta curfew में क्या फ़र्क है। तो साथियों, जो janta curfew जो है वो जनता का, लोगों का, लोगों के द्वारा ही खुद पर लगाया गया एक curfew है। ये एक तरह का अनुरोध भी कह सकते हैं हम कि लोगों को अपनी इच्छा से खुद को घरों तक सीमित रखना है। अगर वे बाहर निकलते हैं तो इस पर कोई एक्शन नहीं होता, लेकिन जो आम जो curfew लगता है उसमें अनुरोध की गुंजाइश नहीं होती, क्योंकि वो जो curfew है प्रशासन की तरफ से लगाया जाता है। अगर उसमें हम कोई नियम तोड़ते हैं तो उस पर कार्रवाई भी की जा सकती है।
लेकिन एक बात और नोट करने वाली कि curfew और janta curfew में एक समानता ज़रूर है कि जनता को अपने घरों तक सीमित रखना है, दोनों का ही सेम पर्पज है। अगर कोई बेहद ज़रूरी काम है तो साथियों जब ही घर से आप बाहर निकले। और साथियों आपको बताना चाहूँगा कि जो janta curfew फर्स्ट पहली बार कब इस्तेमाल किया गया था, सन 1950 में इंदुलाल याग्निक ने janta curfew की जो है शुरुआत की थी। इंदुलाल याग्निक महा गुजरात आंदोलन के एक बड़े नेता थे और वो अलग गुजरात राज्य की मांग को लेकर जोरदार आंदोलन के सूत्रधार रहे। उस वक्त केंद्र में और बम्बई सरकार ने इस आंदोलन को दबाने की काफ़ी कोशिश की थी, लेकिन इंदुलाल ने अपनी लोकप्रियता के बल पर अहमदाबाद में अपना जनता जो है curfew लगवा दिया था। उस समय जो अहम जो हमारे प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी थे और बम्बई के जो मुख्यमंत्री मोरारजी देसाई की रैलियां थी और सभाओं में जाने के लिए janta curfew लगी होने के कारण जनता अपने घरों से नहीं निकली और इस तरह से जो है एक अलग जो है गुजरात की जो मांग मान ली गई थी। तो साथियों बाकी आपको पता ही है जो इस वायरस को बचने के लिए हमेशा अपने जो है मास्क लगाए रखें और सैनिटाइज़र से जो है अपने हाथ जो है धोते रहें और अपने जो आसपास के जो अपने साथी आपके परिवार के सदस्य हैं उन सभी का अच्छे से ध्यान रखें, खासकर जो बुज़ुर्गों का जिनकी आयु पचास से ऊपर की है। तो धन्यवाद साथियों, वीडियो को देखने के लिए प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।